नमस्कार दोस्तों, मैं प्रेम सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो में। आज हम बात करेंगे what is an electric charge, यानी कि Electric Charge क्या होता है। Electric Charge हमारा एक तरह की करैक्टरिस्टिक्स होती है जो कि किसी भी बेसिक पार्टिकल के साथ जुड़ी होती है, जैसे कि इलेक्ट्रॉन है, प्रोटॉन है, जहां पर भी वो एग्जिस्ट करें तो उनसे एक जुड़ी हुई करैक्टरिस्टिक्स है, कहीं भी एग्जिस्ट करें। अब देखिए, अगर इसकी हम डेफिनेशन देखेंगे जो चार्ज है तो it is possessed by material objects, यानी कि जो मटेरियल ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके द्वारा उनके ऊपर ये होता है, ऐसा कह लीजिए, जो कि पॉसिबल करता है कि वो इलेक्ट्रिकल फोर्स लगा सकें किसी दूसरे के ऊपर या फिर रिस्पॉन्ड कर सकें किसी इलेक्ट्रिकल फोर्स के अंदर, या कहें कि जब इलेक्ट्रिकल फोर्स उनके ऊपर लगती है या तो वो रिस्पॉन्ड कर सकें या फिर खुद वो किसी के ऊपर इलेक्ट्रिकल फोर्स एक तरह से लगा सकें। तो ये चार्ज होता है जो कि मटेरियल ऑब्जेक्ट्स के द्वारा प्रोसेस किया जाता है। अब देखिए, मोस्टली जो है हम बात करते हैं तीन जो हमारे पास पार्टिकल हैं, जो फंडामेंटल पार्टिकल हैं, वो है प्रोटॉन, न्यूट्रॉन जो कि हमारे न्यूक्लियस के अंदर होते हैं, और इलेक्ट्रॉन जो कि डेफिनेट ऑर्बिट्स के अंदर जो है स्पेसिफाइड ऑर्बिट्स के अंदर चक्कर लगाते हैं। न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं जिनको हम न्यूक्लियॉन्स भी बोलते हैं, और ये इलेक्ट्रॉन जो होते हैं ये ऑर्बिट्स के अंदर जो है इसके चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। तो जैसे एटम की संरचना की अगर हम बात करें तो मेनली जो है बेसिक जो हम तीन इन पार्टिकल्स की बात करते हैं। अब यहाँ पर अगर हम मास की बात करें इलेक्ट्रॉन की, वो लगभग nine point one zero nine four zero into ten raised power minus thirty one K G होता है, इतना लगभग मास इसका होता है। इलेक्ट्रॉन की बात की गई है। मास ऑफ प्रोटॉन की बात करें वो इतना होता है, और मास ऑफ न्यूट्रॉन की बात करें तो इतना होता है। अब देखिए, मासेस के कारण कौन सी फोर्स जनरेट होती है हमें पता है। अगर मास है, मान लीजिए एक मास हमारे पास ये है और एक मास हमारे पास ये है, तो कौन सी फोर्स यहाँ पर हमारी आती है, वो आती है ग्रेविटेशनल फोर्स, यानी कि मासेस के कारण जो उनको अपने तरफ आकर्षित करती है तो वो ग्रेविटेशनल फोर्स होती है। जैसे कि अर्थ से आप अर्थ के सरफेस से कोई चीज ऊपर फेंकते हैं तो वो नीचे की तरफ आती है ग्रेविटी के कारण। यानी कि जो मासेस का रोल है वो कहाँ पर किस फोर्स के लिए आता है, ग्रेविटेशनल फोर्स के लिए आता है। तो पहले तो हम ग्रेविटेशनल फोर्स की ही बात कर लेते हैं। अब हमने ये तीनों मासेस देख लिए, यानी कि इलेक्ट्रॉन का, प्रोटॉन का, न्यूट्रॉन का। अब ग्रेविटेशनल फोर्स की बात करें, मान लीजिए आपने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन ले लिया, इलेक्ट्रॉन आपने लिया और एक और इलेक्ट्रॉन आपने लिया। अभी हम इनके ऊपर चार्जेस की बात नहीं कर रहे। तो इलेक्ट्रॉन आपने लिया और इलेक्ट्रॉन को आपने वन सेंटीमीटर अपार्ट रख दिया, एक सेंटीमीटर दूर रख दिया। अब ये कहता है कि जो ग्रेविटेशन फोर्स है किसी भी इलेक्ट्रॉन के लिए वो अट्रैक्ट करती है अनदर इलेक्ट्रॉन को at a distance of one centimetre, तो वो कितनी होगी। तो हमें इसके लिए फॉर्मूला पता है कि जो फोर्स होगी वो कितनी होगी, G M one by M one M two by R square. अब यहाँ पर जो आर की वैल्यू है वो कितनी है, वन सेंटीमीटर है। हम इसको मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, और जी की वैल्यू होती है हमारे पास six point six seven into ten raised to power minus eleven newton metre square plus by K G square. तो ये जो है हमारे पास ये वैल्यू होती है।
तो यहाँ पर हम वैल्यूज को पुट कर देंगे। अब देखिए m1 m2 की जगह क्या आएगा, हमने सिर्फ एक मास की बात की है, यानी कि इलेक्ट्रॉन के मास की बात की है, तो यही जो है हम दोनों लेंगे। तो यानी कि g की वैल्यू को हम यहाँ पर पुट करते हैं six point six seven into ten raise to power minus eleven into जो एम वन एम टू है, यानी कि यहाँ पर ये क्या आ जाएगा 9.1 ले लेते हैं और into ten raise to power minus thirty one, इसी तरह से इंटू में क्या आ जाएगा nine point one into ten raise to power minus thirty one, यानी कि एम वन भी वही और एम टू भी वही, और डिवाइड बाय are का स्क्वायर। Are का स्क्वायर क्या है, 1 सेंटीमीटर है, तो यहाँ पर आप इसको मीटर में कन्वर्ट करके क्या लिख सकते हैं, वन बाई हंड्रेड आ जाएगा, यानी कि ten raise to power minus two का स्क्वायर आप इसको लिख सकते हैं। तो जब आप इस ग्रेविटेशन फोर्स की वैल्यू निकालते हैं तो आपको ये वैल्यू मिलती है लगभग five point five into ten raise to power minus sixty seven newton, इतनी वैल्यू ये मिलती है। अब ये हमने किसके लिए निकाली है, जब इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं एक सेंटीमीटर की दूरी पर जब वो हों। लेकिन हमने देखा है, ऑब्जर्व किया है कि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो रिपेल भी करेंगे, क्योंकि इनके ऊपर सेम चार्ज होता है, तो ज्यादा पास होंगे तो वो रिपेल भी करेंगे। तो जो इलेक्ट्रॉन रिपेल करते हैं, अगर हम उस फोर्स की बात करें तो वो इलेक्ट्रिक फोर्स से रिपेल करते हैं, यानी कि ग्रेविटेशन फोर्स से वो अट्रैक्ट करते हैं, लेकिन इलेक्ट्रिक फोर्स से वो एक दूसरे को रिपेल करते हैं। और अगर इसकी वैल्यू निकाली जाए at a distance of 1 centimetre, तो उसके लिए फॉर्मूला हम ये लेते हैं F equal to K Q square by R square. यहाँ पर के की वैल्यू होती है, इसको हम one by four pi epsilon O भी लिखते हैं, आगे हम देखेंगे। के की वैल्यू होती है nine into ten raise to power nine newton metre square per coulomb square. तो ये होती है आर की वैल्यू हमें पता है कितनी लेनी है, वो है हमारी ten raise to power minus two का स्क्वायर, यानी कि आर का स्क्वायर, ये हम ले लेंगे और इन वैल्यूज को हम पुट कर लेंगे। और क्यू की वैल्यू क्या होगी, यानी कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज की वैल्यू क्या होगी, वो होगी one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. अभी हमने फिर से यहाँ पर कोई नेगेटिव पॉजिटिव नहीं लिया, हमने सिर्फ चार्ज का मैग्नीट्यूड लिया है one point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. यहाँ पर वैसे इलेक्ट्रॉन की बात करें तो माइनस होगा, यहाँ पर भी माइनस होता है क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर माइनस चार्ज होता है, वो हम जानते हैं। लेकिन यानी यहाँ पे हमें सिर्फ इसकी वैल्यू लेनी है। तो ये K की वैल्यू आ गई और ये Q की वैल्यू आ गई। अब हम यहाँ पर पुट कर देते हैं K की वैल्यू और Q की वैल्यू। Q का स्क्वायर यानी कि इसका हम स्क्वायर कर देंगे और डिवाइड बाय R यानी कि ten raise to power minus two का स्क्वायर कर देंगे। जब ये वैल्यू आप निकालते हैं तो ये वैल्यू हमें मिलती है लगभग 2.304 के लगभग into ten raise to power minus twenty four newton, इतनी वैल्यू मिलती है। अब देखिए ये अट्रैक्शन की फोर्स है और ये हमारी रिपल्शन की फोर्स है जो कि हमने ये निकाली है। अब रिपल्शन की फोर्स जो है ये ज्यादा बड़ी है अगर ग्रेविटेशन फोर्स से हम देखें, यानी कि अट्रैक्शन फोर्स से ज्यादा बड़ी है।
तो ये जो रिपल्शन की फोर्स है, यानी कि एक तरह से हम बात करें इलेक्ट्रिक फोर्स की, ये ज़्यादा बड़ी है अगर हम ग्रेविटेशन फोर्स की बात करते हैं दो इलेक्ट्रॉन के बीच की। यानी कि जो मासिस पे डिपेंड करती है वो ग्रेविटेशन फोर्स है, और जो रिपल्शन यानी कि जो चार्ज है उनके ऊपर, उसके ऊपर डिपेंड करती है जो इलेक्ट्रिक फोर्स है, तो वो चीज़ है जो उनको रिपेल करती है। अब देखिए जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो काफ़ी लार्ज है, जैसे हमने वैल्यू को निकाला तो हमें पता चला कि ये काफ़ी लार्ज है। अब जो इलेक्ट्रॉन्स के पास इस तरह की एक एडिशनल प्रॉपर्टी होनी चाहिए मासिस से एडिशनल, जो कि इसको इससे ज़्यादा फोर्स से रिपेल कर रही है। और ये जो एडिशनल प्रॉपर्टी है इलेक्ट्रॉन की, जो कि राइज करती है इलेक्ट्रिक फोर्स को बिटवीन टू इलेक्ट्रॉन के बीच के अंदर, तो वो होती है हमारे पास इलेक्ट्रिक चार्ज। यानी कि हमने देखा कि ये इलेक्ट्रिक फोर्स ज़्यादा है, तो कौन सी एडिशनल फोर्स होगी जो कि राइज कर रही है इलेक्ट्रिक फोर्स को, यानी कि जो उनको रिपल्शन जो है ज़्यादा फोर्स से दे रही है दो इलेक्ट्रॉन्स को, तो वो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है। अब इसी तरह से मान लीजिए आप दो प्रोटॉन ले लेते हैं, प्रोटॉन के ऊपर वैसे तो पॉजिटिव चार्ज होता है यहाँ पर, लेकिन हम अभी चार्ज की बात नहीं करेंगे। तो आपने दो प्रोटॉन ले लिए और इनके बीच का डिस्टेंस जो है वैसे ही आपने वन सेंटीमीटर ले लिया। इसी तरह से आपने जो फोर्स की वैल्यू निकाली, तो जब आप फोर्स की वैल्यू निकालेंगे, जो कि इलेक्ट्रिक फोर्स की वैल्यू की बात कर रहे हैं, जो कि रिपल्सन वाली फोर्स होगी, वो आपको यहाँ पर मिलेगी और वो सेम मिलेगी जैसा कि इलेक्ट्रॉन के अंदर आपको मिला था, वही वैल्यू मिलेगी। यानी कि जो इलेक्ट्रॉन है और प्रोटॉन है, ये सेम मैग्नीट्यूड की फोर्स के साथ रिपेल हो रहे हैं। तो ये आप कह सकते हैं जितना जो चार्ज है यानी कि इलेक्ट्रॉन के ऊपर होगा उसके अपोजिट कह सकते हैं इसके ऊपर भी होगा, या कहें कि जो मैग्नीट्यूड है रिपल्सन का वो बराबर है। वैसे तो हमें पता है प्रोटॉन के ऊपर पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन के ऊपर नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर अगर दो प्रोटॉन की बात करें तो यहाँ पर जो चार्ज होगा मैग्नीट्यूड के अंदर जो उसकी पावर होगी, तो वो जो है हमारी इसके बराबर होनी चाहिए, यानी कि इसके बराबर ही हमारी वैल्यू आ रही है। इसी तरह से अगर आप दो न्यूट्रॉन्स को लेते हैं और उनको भी एक सेंटीमीटर अपार्ट रख देते हैं, एक सेंटीमीटर दूर रख देते हैं, तो यहाँ पर आप क्या देखते हैं कि यहाँ पर रिपल्शन होता ही नहीं, यानी कि जो रिपल्शन है यहाँ पर होता नहीं, लेकिन यहाँ पर अट्रैक्शन आपको जरूर मिलता है। अट्रैक्शन हमें पता है किसके कारण से मिलता है, वो हमें मिलता है ग्रेविटेशन के कारण से। एक दूसरे को ग्रेविटेशन फोर्स, यानी कि जो ग्रेविटी जब खींचती है किसी चीज को, तो ग्रेविटेशन के कारण से होता है। यानी कि ये किस ग्रेविटेशन कब होता है, ये मासेस के कारण से होता है, जो भी दो बॉडीज का मास है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो न्यूट्रॉन्स के बीच में इलेक्ट्रिक फोर्स है, यानी कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स की बात करें तो वो यहाँ पर जीरो होती है। इसीलिए न्यूट्रॉन्स के ऊपर कोई भी चार्ज जो है हम कहेंगे नहीं होता, तो इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, या कहें कि वो जीरो होता है, या कहें कि जो इलेक्ट्रिक फोर्स होती है दो न्यूट्रॉन के बीच में वो जीरो होती है।
तो इसके ऊपर कोई चार्ज नहीं होता, लेकिन इसके पास मास होता है, तभी तो यहाँ पर ये अट्रैक्शन फोर्स आपको मिलती है। और ये जो अट्रैक्शन फोर्स मिलती है ये भी लगभग हमें 1.9 point nine into ten raise to power minus sixty newton के करीब की मिलती है। तो इसलिए अट्रैक्शन फोर्स मिलती है और यहाँ पर कोई चार्ज नहीं होता, इसलिए रिपल्शन नहीं मिलती। तो इसलिए यहाँ पर जो है इनके पास मास होता है, चार्ज इनके पास नहीं होता। तो इस तरह से आप Electric Charge को समझ सकते हैं कि किसके ऊपर कौन सा चार्ज होता है, किसका मैग्नीट्यूड बराबर है और किसके ऊपर जो है चार्ज नहीं होता। इस तरह से हम इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को समझ सकते हैं। तो thank you video देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल लर्न एंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।